तो चलिए अब क्रॉस प्रोडक्ट को समझते हैं। बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट है, ध्यान से देखना। अगर मेरे पास दो वेक्टर है A bar and B bar, और दो वेक्टर आपस में एंगल बना रहे हैं थीटा, अगर मैं क्रॉस प्रोडक्ट करता हूँ इन दो वेक्टर के बीच में तो आंसर क्या आना चाहिए? सर आंसर आना चाहिए वेक्टर, ये हमने अभी अभी सीखा था आपसे बेसिक्स में। अगर आंसर आ रहा है वेक्टर तो डायरेक्शन मैटर करता है, डायरेक्शन का सिग्निफिकेंस है, डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है। हाँ, डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है, इसलिए जब आप A bar cross B bar करते हो तो आपका आंसर है magnitude A bar into magnitude B bar sine theta n cap. तो देखो राइट हैंड साइड यहाँ पर एन कैप वेक्टर मौजूद है, वेक्टर मौजूद है, इसलिए आपका आंसर क्या है? आंसर है वेक्टर। अब ये एन कैप है क्या sir ji? N is normal vector, cap कह रहा है यूनिट वेक्टर, तो ये है नॉर्मल यूनिट वेक्टर। ये करता क्या है देखो ध्यान से, फिगर में ये कहाँ पर मौजूद है। ये एन कैप प्लॉट करने के लिए आपको राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करना है। राइट हैंड थंब रूल कहता है पहले देखो ए बार और बी बार कहाँ पर है, देख लिया, अब राइट हैंड का यूज करो। अब A bar cross B bar कर रहे हो ना, तो बस ऐसे घुमा दो, A bar cross B bar. जब ऐसे घुमा रहे हो तो थंब कहाँ पर है, थंब ऊपर देख रहा है, थंब ऊपर देख रहा है, वही है डायरेक्शन ऑफ एन कैप। समझ में आ रही है बात? और ये एन कैप है ना, ये बी बार से भी परपेंडिकुलर है और ये ए बार से भी परपेंडिकुलर है, इसलिए ये नॉर्मल वेक्टर है, ये दोनों से परपेंडिकुलर है। और मजे वाली बात, ये एन कैप है, जब भी कैप देखते हो तो इसका लेंथ वन है, ये यूनिट वेक्टर है। जब बार होता है तो मे और may not be unit vector, but cap है तो कंपलसरी यूनिट वेक्टर। ठीक है जी, समझ में आ गया। तो आपको एक और बात क्लियर हो गई होगी कि सर जी अगर A bar cross B bar इस प्रकार है तो B bar cross A bar क्या होगा, करके देखो। B bar cross A bar, उस केस में थंब नीचे जा रहा है तो आपका एन कैप जो है उसका डायरेक्शन नीचे होगा। जब नीचे होगा तो फिर ये वाला आंसर, ये वाला आंसर और B bar cross A bar का आंसर डिफरेंट होगा, सेम नहीं होगा। तो इसलिए क्रॉस प्रोडक्ट में आंसर वेक्टर आता है, तो डायरेक्शन सेंसिटिव है, इसलिए A bar cross B bar is not equal to B bar cross A bar. ये बात क्लियर हो गई। वैसे A bar dot B bar equal था B bar dot A bar के, क्योंकि स्केलार था ना, तो scalar two into three, three into two same ही है, कोई फर्क नहीं पड़ता। वेक्टर में फर्क पड़ता है, डायरेक्शन आ जाता है। चलो यहाँ पर ये बात क्लियर हो गई। और कुछ चीज़ मैंने और भी बताई है, जैसे एन कैप जो है that is perpendicular to both, to both A bar and B bar, और यहाँ पर एन कैप एक यूनिट वेक्टर है, इसलिए इसका मैग्नीट्यूड वन है, इसका लेंथ वन है। ठीक है जी, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये था आपका पॉइंट नंबर वन। अब पॉइंट नंबर टू को समझते हैं। पॉइंट नंबर टू क्या है सर जी? पॉइंट नंबर टू है कि अगर आपसे एग्जामिनर कहे find angle, angle between two vectors, तो इसके मदद से भी निकाल सकते हो जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। कैसे सर जी? देखो यहाँ पर A bar cross B bar आपका था magnitude A bar magnitude B bar sine theta n cap. एक काम करो, दोनों साइड मैग्नीट्यूड ले लीजिए। अगर दोनों साइड मैग्नीट्यूड ले लेते, ऊपर ही ले लेता हूँ ना ताकि नीचे कैलकुलेशन करने में आसानी हो। अगर दोनों साइड मैग्नीट्यूड ले लेते हो तो क्या होगा, ये स्केलार, ये स्केलार, ये स्केलार, इसका मैग्नीट्यूड तो स्केलार ही है, वही चीज़ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। पर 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 मैग्नीट्यूड एन कैप, इसका क्या होगा आंसर? मैग्नीट्यूड एन कैप का आंसर होगा वन, क्योंकि ऊपर ऊपर अभी हमने देखा है। देयरफॉर आपका इक्वेशन ये वाला मॉडिफाई हो चुका है इस प्रकार, क्योंकि एन कैप का मैग्नीट्यूड वन है, इनका मैग्नीट्यूड सस्टेन करेगा, वो आ गया नीचे। ठीक है जी, चलिए तो यहाँ पर अब आप रीअरेंज करोगे तो आप कह सकते हो theta is sine inverse magnitude A bar cross B bar divide by magnitude A bar magnitude B bar. Easy. तो इससे भी आप निकाल सकते हो angle between the two vectors, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीसरा पॉइंट उसको डिस्कस करते हैं कि A bar cross B bar अभी अभी हमने देखा, that is magnitude A bar magnitude B bar sine theta n cap. तो जरा I cap J cap K cap को बुला लेते हैं। अगर मैंने I cap cross I cap किया तो क्या होगा sir? I cap cross I cap, यानी ए और बी, मतलब ए की जगह भी आई कैप, बी की जगह भी आई कैप। तो देखो राइट हैंड साइड में हो जाएगा magnitude I cap magnitude I cap sine of theta, I cap dot I cap, angle बनेगा ही नहीं, एंगल जीरो होगा, और ये रहा एन कैप। तो यहाँ पर अगर मैं ध्यान से देखूँ तो साइन जीरो तो जीरो होता है, zero into anything the answer is zero. But ये जीरो स्केलार नहीं है, ये जीरो वेक्टर है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से देखना, ये जीरो वेक्टर है। तो यहाँ पर आपने देखा I cap cross I cap is one. तो सिमिलरली हम ये कह सकते हैं that J cap cross J cap is also zero bar. Zero मत कह देना, आंसर वेक्टर होगा, दो वेक्टर के बीच में cross product, the resultant is vector only, not a scalar. तो यहाँ पर I cap cross I cap, J cap cross J cap, K cap cross K cap, सभी के सभी जीरो बार है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर फोर को समझते हैं। ऐसे ही हम डिस्कशन करते रहेंगे, मस्ती मस्ती में आंसर आ जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती। अब ध्यान से देखना, अब ये जो हमारा इक्वेशन था मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ, नेक्स्ट स्लाइड में भेज रहा हूँ, है ना। अब ध्यान से देखना, अब मैं ये कह रहा था कि अगर मैंने ए की जगह आई कैप ले लिया और बी की जगह जे कैप ले लिया तो क्या होगा यहाँ पर magnitude I cap magnitude J cap और एंगल तो 90 डिग्री बना रहे हैं, और फिर ये है हमारा एन कैप, राइट। तो अगर मैं ध्यान से देखूँ तो magnitude I cap one, magnitude J cap one, sine 90 degree one, तो आंसर कितना आ रहा है? आंसर आ रहा है I cap cross J cap is n cap. But ये एन कैप है क्या? Normal vector, right hand thumb rule से इसका डायरेक्शन पता चलता है। तो ध्यान से देखना, I cap J cap K cap ये आपस में परपेंडिकुलर थे इस प्रकार से, है ना।
तो अगर अब आप करो I cap cross J cap, thumb किधर जा रहा है, I cap cross J cap, thumb ऊपर जा रहा है, किधर जा रहा है, के कैप के डायरेक्शन में, तो यहाँ पर ये एन कैप हो जाएगा के कैप के बराबर। समझ में आ रही है बात? अगर बात समझ में आ रही है तो ज़रा ये वाला भी करके बता दो। सिमिलरली अगर मैं आपसे पूछूं J cap cross I cap कितना होगा, J cap cross I cap, magnitude J cap one, magnitude I cap one, sine 90 degree one और एन कैप बच जाएगा। देखो फिर से यहाँ पर आ गया एन कैप। अब J cap cross I cap, तो जे इधर आई इधर है ना, तो J cap cross I cap करेंगे तो फिर अब मैं नीचे जा रहा हूँ, थंब नीचे जा रहा है और नीचे कौन मौजूद है, नीचे अगर आप देखो तो माइनस के कैप मौजूद है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आ रहा है माइनस के कैप। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए that I cap cross J cap करते हैं तब के कैप आता है, पर वही चीज़ जब J cap cross I cap करते हैं तो के कैप नहीं आता, माइनस के कैप आता है, because of right hand thumb rule, because of resultant एक वेक्टर है, इसलिए डायरेक्शन मैटर करता है। तो ये वाली चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर ये चीज़ समझ में आ गया तो अब एक ट्रिक भी दे देता हूँ कि इसको बाय हार्ट कैसे करना है। बाय हार्ट ईजिली करना है, I cap J cap K cap, ठीक है, I cap J cap K cap. बस अब आपको एंटी क्लॉकवाइज घूमना है, I cap cross J cap K cap, J cap cross K cap I cap, K cap cross I cap J cap, ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कहा मैंने, I cap cross J cap is K cap, J cap cross K cap is I cap, और फिर K cap cross I cap is J cap. But अगर आप उल्टा घूमते हो क्लॉकवाइज तो नेगेटिव आंसर आता है। ऐसे घूमो, I cap cross K cap तो आंसर आ जाएगा माइनस जे कैप। ऐसे घूमो, अगर आप करोगे यहाँ पर K cap cross J cap तो आंसर आ जाएगा माइनस आई कैप। ऐसे जाओ clockwise, J cap cross I cap answer आ जाएगा माइनस के कैप। समझ में आ रही है बात? तो यही एक फंडामेंटल है कि एंटी क्लॉकवाइज घूमोगे पॉजिटिव, क्लॉकवाइज घूमोगे नेगेटिव आंसर आएगा। ये ट्रिक है, ट्रिक से इजीली बायट हो जाता है। बस आई जे के ऐसे एंटी क्लॉकवाइज में लिखना है, आई जे के, फिर बस एंटी क्लॉकवाइज में घूमोगे तो पॉजिटिव आंसर, क्लॉकवाइज कर दिया तो नेगेटिव आंसर। नहीं तो आपको फंडामेंटल्स तो पता ही है, कंसेप्ट तो पता ही है, वहाँ से भी जा सकते हो। तो अब तक हमने कितनी बातें जानी, अब तक हमने जाना फॉर्मूला के बारे में, फिर हमने देखा कि यहाँ पर एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स कैसे निकालते हैं, फिर हमने देखा कि यहाँ पर अगर सेम वेक्टर्स आपस में क्रॉस प्रोडक्ट हो जाए तो ज़ीरो आ जाता है, अगर A bar cross A bar भी करे तब भी आंसर ज़ीरो आएगा, ठीक है। वही अगर हमने दो अलग वेक्टर्स है जैसे आई एंड जे तब किया तो यहाँ पर क्या आंसर आ रहा है उसके बारे में एनालिसिस किया और उसको याद रखने का हमने ट्रिक भी देख लिया। अब जाहिर सी बात है आपके जहन में ये तो आ ही रहा होगा कि सर आपने अभी अभी हमको बता दिया that A bar cross B bar ऐसा है और वही चीज़ हम उल्टा करते हो तो सेम नहीं होता है। तो आंसर क्या होता है जरा इस पर कमेंट कर दो इन जनरल। प्रीवियस इसमें तो हमने देख लिया, क्या देख लिया कि I cap cross J cap is K cap, वही उल्टा अगर हम देखें J cap cross I cap तो माइनस के कैप बनता है। चलो अब यहाँ पर बात करते हैं, अगर मेरे पास ये रहा ए बार, ये रहा बी बार, ये रहा theta, B bar cross A bar करूँ तो ये नीचे जा रहा है और नीचे जा रहा है तो ये माइनस एन कैप है। वही अगर A bar cross B bar करता तो ऊपर जाता पॉजिटिव एक्सिस की तरफ, ये बनता पॉजिटिव एन कैप। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा magnitude B bar into magnitude A bar sine theta minus N cap. ठीक है, जब दोनों को जब आप देखोगे ध्यान से तो पता चलेगा एक दूसरे के नेगेशन है। देयरफॉर रिजल्टेंट ये हुआ कि A bar cross B bar is actually negation of B bar cross A bar. और ये हमने फंडामेंटल्स में भी पढ़ा है। अगर आपके पास ए बी बार वेक्टर है तो वो बी ए बार वेक्टर के बराबर नहीं है, बट अगर एक माइनस लगा लो तो दोनों सेम हो जाते हैं। तो सेम यहाँ पर भी है। ठीक है जी, तो यहाँ पर A bar cross B bar is minus B bar cross A bar. Easy easy. तो आगे बढ़ सकते हैं, कुछ प्रॉपर्टीज को देख सकते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स प्रॉपर्टीज। अब तक पॉइंट नंबर फाइव पर हम पहुंच चुके हैं। पॉइंट नंबर सिक्स प्रॉपर्टी है कि A bar cross B bar plus C bar, इसका आंसर है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ यहाँ पर भी आता है और इस प्रकार से आप डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का इस्तेमाल कर सकते हो। पॉइंट नंबर सेवन, अब जैसे आपको पता है A bar dot B bar zero होने पर हम कहते थे कि अरे दो वेक्टर्स आपस में परपेंडिकुलर है। सिमिलरली अगर A bar cross B bar zero bar हो जाए तो हम क्या कहते हैं कि वेक्टर्स आपस में पैरेलल है। देखो ए बार बी बार ऐसे भी हो सकते हैं, ए बार बी बार ऐसे भी हो सकते हैं, ए बार बी बार ऐसे भी हो सकते हैं, ए बार बी बार ऐसे भी हो सकते हैं। ठीक है, बट ये सब इंडिकेशन देता है कि ये आपस में पैरेलल या कोलिनियर आप कह लो वैसे है। ठीक है जी, तो ये हम कहेंगे यहाँ पर A bar cross B bar अगर जीरो आ गया तो इसका मतलब ये हुआ कि साइन थीटा हमारा जीरो था, है ना। देखो यहाँ पर अगर साइन थीटा जीरो होता है तभी तो A bar cross B bar zero होता है, नहीं तो कैसे होगा जी, है ना। तो यहाँ पर साइन थीटा जीरो था यानी एंगल जीरो था, एंगल जीरो था यानी हम कहेंगे कि वो आपस में पैरेलल थी, इसलिए तो कोई एंगल नहीं बनाया जा रहा था, नहीं तो एंगल बना लेते वो। तो यहाँ पर थीटा जीरो है और फिर हम कहेंगे कि A bar parallel to B bar है। जीरो भी हो सकता है या फिर 180 डिग्री भी हो सकते हैं, क्योंकि साइन 180 डिग्री भी जीरो होता है। हाँ, पाई बाई टू नहीं हो सकता, थ्री पाई बाई टू नहीं हो सकता, बट जीरो या फिर पाई ज़रूर हो सकता है। तो ये दो आंसर आपके रहेंगे। तो मुझे लगता है ये बात भी क्लियर है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ये समझते हैं कि क्रॉस प्रोडक्ट करना कैसे है। दो वेक्टर के बीच में अगर क्रॉस प्रोडक्ट करना है तो वो होगा कैसे। देखो अगर मेरे पास ए बार जो है वो है A one I cap plus B one J cap plus C one K cap, और ऐसे नहीं रखते, एक काम करते ए वन ए टू वाला कर देते तो ये इजी रहता है याद करने के लिए। और ये रहा बी बार जो है B one I cap plus B two J cap plus B three K cap. अगर आपसे कोई A bar cross B bar कह रहा है तो सीधा क्रॉस करो और फिर वो वापस नौ टर्म बनाओ, जैसे हमने प्रीवियस में सीखा था डॉट प्रोडक्ट के लिए, है ना, तो वो कर सकते हो स्टैंडर्ड मेथड। स्टैंडर्ड मेथड क्या है, एक्चुअली आप इनका क्रॉस प्रोडक्ट यहाँ पर कर रहे हो, ठीक है जी। तो यहाँ पर ध्यान से देखना मेथड वन क्या है जी, यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट अगर आपको करना है ना, यही तो पूछा जा रहा था ना, what is the cross product between the two vectors, how to find that. तो इसका आप क्रॉस प्रोडक्ट करो इसके साथ और आंसर निकालो। तो हमको तो ऐसा इंटरेस्ट नहीं है जी नौ टर्म फाइंड करो उसका सिंप्लीफिकेशन करो, करना है तो कर सकते हैं, बट हमको मज़ा नहीं आता जी। सर जी अगर आपको मज़ा नहीं आता तो आप क्या करना चाहते हो? मेथड टू, मेथड टू का इस्तेमाल करेंगे। मेथड टू ये कहता है that A bar cross B bar simply होता है determinant of I cap J cap K cap, फिर ए बार पहले था इसलिए A one A two A three, A bar के कोएफिशिएंट, फिर बी बार बाद में है तो बी बार के coefficients B one B two B three. Simple है, कोएफिशिएंट मैटर करता है, उल्टा सीधा करोगे तो आंसर उल्टा सीधा आएगा, इसलिए सीधा सीधा रखना तो आंसर सीधा सीधा आएगा। इजी इजी। तो फिर चलिए एक और इंपॉर्टेंट नोट है उसको देख लेते हैं, बट वो नोट देखने के लिए हमको फ्री के स्लाइड्स ऐड करने पड़ेंगे, तो थोड़ा सा हमको समय दे दीजिए, ध्यान से देखना। अब जो इंपॉर्टेंट नोट है वो ये है कि एक साइंटिस्ट थे, है ना, लेग्रांज करके एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने दिया है लेग्रांज आइडेंटिटी। लेग्रांज आइडेंटिटी ये कहता है कि अगर आप magnitude A bar cross B bar का स्क्वायर देखो ना, तो ये होता है A square B square minus A bar dot B bar का स्क्वायर। अब सवाल है ऐसे कैसे, तो इसका प्रूफ बड़ा सिंपल है, सोल्यूशन। सबसे पहले तो यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं, A bar cross B bar का मैग्नीट्यूड फिर उसका स्क्वायर। तो यार ए बार, तो ये प्रूफ करना है ना, तो सोल्यूशन नहीं होगा, ये होगा हमारा प्रूफ। तो ध्यान से देखना, A bar cross B bar होता है magnitude A bar magnitude B bar sine theta N cap. अब अगर इसका हम मैग्नीट्यूड कंप्लीट ले ले तो राइट हैंड साइड का मैग्नीट्यूड कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, फिर अगर उसका स्क्वायर करें तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। अगर हो जाएगा, अब ध्यान से देखना, इस चीज़ को मैं कॉपी कर रहा हूँ नेक्स्ट स्लाइड में, और आपसे ये कहना चाहता हूँ कि यहाँ पर मैग्नीट्यूड ए बार का स्क्वायर को मैं ए स्क्वायर कह दूँ, मैग्नीट्यूड बी बार का स्क्वायर को मैं बी स्क्वायर कह दूँ, साइन थीटा का स्क्वायर को मैं साइन स्क्वायर थीटा कह दूँ, और ये एन कैप का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, तो ये वन स्क्वायर, ये तो वन हो जाएगा, इजी वन हो जाएगा। चलो तो यहाँ तक तो हम सभी पहुँच चुके हैं। अब आगे क्या, अब आगे कुछ नहीं, trigonometry, sine square theta is one minus cos square theta. अब यहाँ पर बेसिक अलजेब्रा, कद्दू कटेगा सब में बटेगा, बांट दो कद्दू को, बांट दिया कद्दू को। अब चलिए यहाँ तक तो हम भी पहुँच गए, तुम भी पहुँच गए, बट सर जी आंसर तो तब भी नहीं आया। हाँ तब भी नहीं आया क्योंकि एक स्टेप अभी बाकी है जी। बाकी क्या है, अब जो, जो नेक्स्ट टर्म है ना उसको ध्यान से देखो, A square B square minus A B cos theta का स्क्वायर। ये ए बी कॉस थीटा कहीं देखा है, magnitude A bar magnitude B bar cos theta. Sir ये A bar dot B bar है। हाँ अगर ये A bar dot B bar है तो अब उसका स्क्वायर होगा यहाँ पर। So A square minus B square, A bar dot B bar का स्क्वायर, यही है हमारी लेग्रांज आइडेंटिटी। समझ में आ गई बात, इजी, कोई कठिनाई वाली बात नहीं। तो चलिए अब आगे लेकर चलता हूँ, कुछ और बातें करते हैं। तो अब तक हम बहुत सारी चीज़ पढ़ चुके हैं, एक छोटा सा रिकैप लिया जाए। क्रॉस प्रोडक्ट के बारे में देखा, एंगल कैसे फाइंड करना उसको देखा, जब I cap cross I cap हो रहा है उसके बारे में जाना, फिर I cap cross J cap होता है तब देखा, उसका ट्रिक देखा, फिर A bar cross B bar, B bar cross A bar, उसका विजुअल्स हमने देख लिया, फिर बाद में हमने डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को देखा और Vectors पैरेलल, Vectors पैरेलल कब होते हैं, जब उनका क्रॉस प्रोडक्ट ज़ीरो हो जाए या वाइसा वर्सा। जब ऐसा हो रहा है तो थीटा ज़ीरो या पाई है, और ये सारी चीज़ हमने यहाँ पर जानी। फिर क्रॉस प्रोडक्ट करना कैसे, एक स्टैंडर्ड मेथड, एक है ट्रिक, उसको देखा। फिर हमने लेग्रांज आइडेंटिटी को देखा। अब इसका एप्लीकेशन भी है, है ना, तो उसको भी हम देखते हैं कि वेक्टर्स की दुनिया में ये सब क्रॉस प्रोडक्ट करके हम एरिया निकाल सकते हैं। यस, सो अब हम जा रहे हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। तो ये प्रूफ हो गया, एट्थ पॉइंट तक हम थे, अब नाइन्थ पॉइंट को हम देख रहे हैं। ठीक है जी, नाइन्थ पॉइंट ध्यान से देखना। अगर मेरे पास एक वेक्टर है ए बी और दूसरा वेक्टर है ए डी, ठीक है जी, तो ये दो वेक्टर है हमारे पास। मैं इसको इन शॉर्ट कह दूँ, ये ए बार, ये वाला बी बार। तो क्या आप मेरे को बता सकते हो what is the area of parallelogram, क्योंकि यहाँ पर बन रहा है। अगर मैं ट्रेस करूँ तो इस प्रकार से ट्रेस होगा, ठीक है, तो ये पैरेललोग्राम बन रहा है। So what is the area of parallelogram? बड़ा आसान सा आंसर है, area of parallelogram is magnitude of A bar cross B bar. But sir ये आया कैसे, यही तो सवाल है। अब देखो ये ए बार बी बार आपस में एंगल बना रहे हैं थीटा, ठीक है जी, और फिर आपको पता है अगर मुझे एरिया ऑफ पैरेललोग्राम निकालना है तो हम कहेंगे area of parallelogram is base into perpendicular height, बस यही कहेंगे हम, बेस इंटू परपेंडिकुलर हाइट। तो बेस कितना है, बेस ए बार मत कहना क्योंकि लेंथ स्केलर आंसर है ना, तो यहाँ पर मैग्नीट्यूड ए बार कहेंगे। परपेंडिकुलर हाइट यानी ये वाली हाइट, ये वाली हाइट कितनी है जी, ये वाली हाइट निकाल सकते हो by saying राइट एंगल ट्रायंगल है जनाब। राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर अगर हम बात करें साइन थीटा की तो साइन थीटा हो जाएगा ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। तो अगर ऑपोजिट देखें तो वही हमारी परपेंडिकुलर हाइट है divide by hypotenuse magnitude B bar होगा, क्योंकि बी बार लिख नहीं सकते, स्केलर वाली चीज़ें हमें चाहिए। तो रीअरेंज करोगे, यहाँ पर पुट करोगे तो आप कहोगे परपेंडिकुलर हाइट हो रही है magnitude B bar sine theta, और यही तो हमारी चीज़ है वो magnitude of A bar cross B bar. भूल गए क्या? तो यहाँ पर याद दिला देता हूँ। Magnitude of A bar cross B bar कितना आ रहा है, अगर आप इसका मैग्नीट्यूड ले लेते हो, ध्यान से देखना, तो इस चीज़ का मैग्नीट्यूड, तो ये सस्टेन करेगा, ये सस्टेन करेगा, ये सस्टेन करेगा, बट ये हो जाएगा वन। तो आंसर कितना आएगा यहाँ पर, magnitude A bar into magnitude B bar sine theta, है ना। तो इसी को हम कहते हैं magnitude A bar cross B bar. वही चीज़ तो यहाँ पर थी, इसलिए एरिया ऑफ पैरेललोग्राम जो है वो है magnitude A bar cross B bar. क्या ये सेम चीज़ हम सर ट्राइंगल के लिए भी यूज़ कर सकते हैं? Why not. ध्यान से देखना, अगर मेरे पास एक वेक्टर है ए बी बार, जिसको मैं इन शॉर्ट कह देता हूँ ए बार, और दूसरा वेक्टर है मेरे पास ए सी बार, जिसको मैं इन शॉर्ट कह देता हूँ बी बार, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल आप निकाल सकते हो। एरिया ऑफ ट्रायंगल कितना होता है sir? Area of triangle again होता है बेस इनटू हाइट, बट इसमें हाफ बेस इनटू हाइट होता है। Yes, half base into height. देखो बेस तो आपको पता ही है क्या है, ए बार मत कहना, मैग्नीट्यूड ए बार कहना, बट परपेंडिकुलर हाइट सर जी वो नहीं पता है। परपेंडिकुलर हाइट हम निकालेंगे जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। परपेंडिकुलर हाइट अगर आपको निकालना है तो फिर कहना पड़ेगा ये है एंगल थीटा, दो वेक्टर आपस में एंगल बना रहे हैं थीटा, ये है right angle triangle. Right angle triangle के अंदर अगर हम कहें साइन थीटा तो वो हो जाएगा ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। ऑपोजिट हमारा कितना है, ये परपेंडिकुलर हाइट है जो हमको चाहिए जी, perpendicular height divide by hypotenuse है मैग्नीट्यूड बी बार। बस इस चीज़ को अब यहाँ पर सब्सटीट्यूट करो, जो बन रहा है फिर magnitude B bar sine theta, तो फॉर्मूला आ गया ना अब, half magnitude A bar cross B bar. अगर ये कर लोगे तो एरिया ऑफ ट्रायंगल आ जाएगा, ठीक है जी। तो वेक्टर्स की मदद से area of triangle and parallelogram कैसे निकालना है वो भी हमने देख लिया। तो चलिए अब एग्जाम्पल्स को देखते हैं। एग्जाम्पल वन, ए बार दे रखा है, बी बार दे रखा है, पूछ रहे हैं magnitude of A bar cross B bar. तो ईजी है, सबसे पहले हम A bar cross B bar निकाल लेते हैं जी। A bar cross B bar होगा determinant I cap J cap K cap, फिर ए बार के कोएफिशिएंट्स टू वन थ्री कॉपी करो टू वन थ्री, फिर बी बार के कोएफिशिएंट्स कॉपी कर लो थ्री फाइव माइनस टू। चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आई कैप और फिर उसका रिस्पेक्टिव माइनर जो आ रहा है यहाँ पर माइनस टू माइनस फिफ्टीन, तो माइनस टू माइनस फिफ्टीन हो जाएगा माइनस सेवनटीन, फिर माइनस जे कैप और फिर उसका रिस्पेक्टिव माइनर यानी माइनस फोर माइनस नाइन, तो ये कितना हो रहा है, ये हो रहा है माइनस थर्टीन, फिर प्लस के कैप उसके रिस्पेक्ट का माइनर, तो यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है टेन माइनस थ्री जो है सेवन। तो ये हमारे पास वेक्टर आ गया है, बट वेक्टर नहीं चाहिए उनको, उनको चाहिए मैग्नीट्यूड। तो यहाँ पर देखो A bar cross B bar जो वेक्टर है वो है minus seventeen I cap plus thirteen J cap plus seven K cap. तो अगर इसका मैग्नीट्यूड चाहिए तो मैग्नीट्यूड होगा square root seventeen square plus thirteen square plus seven square. तो अगर आप इसको कैलकुलेटर में पुट करोगे तो ये आ रहा है square root five zero seven. Easy था एग्जाम्पल वन। चलिए अब एग्जाम्पल टू को देखते हैं। Find unit vector perpendicular to both A bar plus B bar and A bar minus B bar, और इस प्रकार से दिया गया है। तो ईजी है, सबसे पहले हम A bar plus B bar and A bar minus B bar को फाइंड करते हैं। दो वेक्टर को ऐड कीजिए यहाँ पर, तो कितना आ रहा है two I cap plus three J cap plus four K cap. फिर A bar minus B bar को फाइंड कीजिए तो ये आ रहा है minus J cap and minus two K cap. यहाँ तक सभी पहुँच चुके हैं। अब उनको चाहिए unit vector perpendicular to both. तो आपको पता है ना, दो वेक्टर जब क्रॉस प्रोडक्ट में जाते हैं तो रिजल्टेंट वेक्टर जो आता है वो दोनों से परपेंडिकुलर होता है, है ना। और यूनिट वेक्टर चाहे तो यूनिट वेक्टर हमको पता है, अगर एक वेक्टर पी है उसका यूनिट वेक्टर निकालना है तो P bar divide by magnitude P bar कर लेंगे। चलो अब यहाँ पर चर्चा करते हैं, वो अगर इन दोनों का हम क्रॉस प्रोडक्ट करें तो फिर क्या रिजल्टेंट हमारे पास आंसर आ रहा है, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि नीड होगी क्रॉस प्रोडक्ट करते टाइम एलिमेंट्स पुट करने होते हैं तो नीड तो रहेगी। तो ध्यान से देखना, मैं कर रहा हूँ A bar plus B bar cross product with A bar minus B bar, क्योंकि दो वेक्टर को जब क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो जो रिजल्टेंट वेक्टर है वो इन दोनों से परपेंडिकुलर होगा। तो यहाँ पर I cap J cap K cap, A bar plus B bar के कोएफिशिएंट्स यहाँ पर टू थ्री फोर है तो पहले उसको लिखो two three four. A bar minus B bar के कोएफिशिएंट ध्यान से देखना zero minus one minus two है, तो zero minus one minus two उसको लिख दिया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अब इसको सॉल्व करते हैं, कहते हैं आई कैप, फिर उसके रिस्पेक्ट का जो माइनर है वो है minus six plus four, minus six plus four is minus two, फिर माइनस जे कैप, फिर उसके रिस्पेक्ट का माइनर जो माइनस फोर आ रहा है, फिर प्लस के कैप उसके रिस्पेक्ट का माइनर माइनस टू आ रहा है। चलो तो यहाँ पर हमारे पास रिजल्टेंट वेक्टर आ चुका है। Let us say this is C bar, तो सी बार जो है minus two I cap plus four J cap minus two K cap. अरे बट ये तो यूनिट वेक्टर नहीं है, इनको यूनिट वेक्टर चाहिए था, तो वो हो जाएगा C cap which is C bar divide by magnitude C bar, तो ये हो जाएगा minus two I cap plus four J cap minus two K cap divide by square root two square plus four square plus two square, तो ये आ रहा है टू रूट सिक्स। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। अब कुछ स्टूडेंट्स आर्ग्यू करेंगे, सर आपने ऐसा ही क्यों किया, उल्टा भी तो कर सकते थे, आप A bar minus B bar cross with A bar plus B bar भी तो कर सकते थे, इससे भी जो रिजल्टेंट आएगा वो दोनों ही वेक्टर से परपेंडिकुलर होगा। मैंने कहा हाँ जी कर सकते हैं ऐसा।
और वैसा करने के बाद ये आंसर नहीं आएगा, जो आंसर आएगा वो इसका नेगेशन होगा। तो आप अगर नेगेशन वाला आंसर कहते हो तब भी वो सही है, ये आंसर कहते हो तब भी वो सही है, ठीक है। तो वो नोट मैं यहाँ पर लिखना चाहता हूँ, क्या है वो नोट? वो नोट ये है, ठीक है। उप्स, ये क्या हो गया, एक सेकेंड, हाँ, अरे हम एकदम से आगे कैसे आ गए, एक सेकेंड मुझको दे देना। हम थे फ़िलहाल यहाँ पर, ठीक है, और मैं आपसे कह रहा था कि ये जो आंसर आया है, ये जो आंसर आया है, ये मेरा तब आंसर आया है जब मैंने किया है A bar plus B bar cross product with A bar minus B bar, ठीक है। जब ऐसा किया था, है ना, तो उसका नतीजा ये था कि उसके रिस्पेक्ट का जो यूनिट वेक्टर है, हम्म, यूनिट वेक्टर, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, नहीं तो कहोगे सर ये करने पर तो सिर्फ न्यूमरेटर आता है, ये डिनोमिनेटर कैसे आया? मैं यूनिट वेक्टर की बात कर रहा था। और कोई उल्टा कर देना तब भी चल जाएगा, A bar minus B bar cross A bar plus B bar, तो उस केस में यूनिट वेक्टर होगा two I cap minus four J cap plus two K cap, बस इतना ही फर्क है और कोई फर्क नहीं है, ठीक है जी, इतना ही फर्क है, ये आंसर हो जाएगा, है ना। और दोनों ही आंसर करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। अगर एमएसक्यू का पेपर आ जाए तो दोनों को क्लिक कर लेना, अगर एमसीक्यू का पेपर है तो जैसे वो चाहे उसको क्लिक करना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, find the area of the triangle having points A B C. अभी अभी हमने सीखा था कि वेक्टर्स की मदद से हम area of triangle, area of parallelogram निकाल सकते हैं, बट यहाँ पर अगर आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है तो हाफ बेस इंटू हाइट है ना, तो यहाँ पर हाफ बेस इंटू हाइट अगर वो उस हिसाब से जाओगे तो ये आ रहा है magnitude A B cross A C, ये होगा ए बी क्रॉस ए सी। तो sir ji A B bar vector A C bar vector तो दिया नहीं है, तो फाइंड कर लो ना, ए बी बार अगर फाइंड करना है तो फाइनल माइनस इनिशियल, ऐसे आप कर सकते हो। दो पॉइंट दिया है, दो पॉइंट से वेक्टर निकालना बेसिक्स में सिखाया था मैंने। तो यहाँ पर कितना आ रहा है, आई कैप तो उड़ गया, जे कैप बच गया, इस प्रकार से ये के कैप आ गया, three minus one is two K cap, ठीक है जी। उसके बाद ए सी बार अगर मुझे निकालना है तो ये I cap plus two J cap plus K cap तो उड़ गया, ठीक है, तो इतना ही बचेगा। अब जब इतनी चीज़ें बच रही है तो अब क्या आप आंसर निकाल सकते हो? देखो ध्यान से, अब A B bar cross A C bar चाहिए तो ये मेरे को एलिमेंट्स लगेंगे, वो डिटर्मिनेंट मेरे को निकालना है जो है A B bar cross A C bar, जो होगा determinant of I cap J cap K cap. A B bar के coefficient zero one two, A C bar के कोएफिशिएंट 1 2 0, ठीक है। इसको सॉल्व करो, आंसर निकालो, चेक करो। इसको जब सॉल्व किया हमने तो आंसर आ रहा है आई कैप, उसके रिस्पेक्ट का कोएफिशिएंट माइनस फोर है, फिर माइनस जे कैप उसके रिस्पेक्ट का ये माइनर माइनस टू है, फिर के कैप उसके रिस्पेक्ट का कोएफिशिएंट माइनस वन है। तो यहाँ पर ये आ रहा है minus four I cap plus two J cap minus K cap, ठीक है जी। और ये फाइनल आंसर नहीं हुआ क्योंकि आपको पता है ये अब तक हमने just A bar cross A B bar cross A C bar निकालना है। हमको तो चाहिए area of triangle, area of triangle तो उसका मैग्नीट्यूड है, तो प्रीवियस वाले का मैग्नीट्यूड कितना है ये बताइए सर जी। मैग्नीट्यूड ये देखो, square root four square plus two square plus one square, sixteen plus one seventeen, seventeen plus four twenty one, तो यहाँ पर रूट ट्वेंटी वन है। रूट ट्वेंटी वन सब्सटीट्यूट कर दो जी, root twenty one divide by two, ये आपका एरिया ऑफ ट्रायंगल हो गया। एरिया नेगेटिव हो नहीं सकता, इसलिए ध्यान से, अगर आप नेगेटिव में लिखते हो तो आप गलत कर रहे हो, एरिया इज ऑलवेज पॉजिटिव।